बिना मशीन से बनी बिलकुल मिठाई के डिब्बे जैसी हजारों पर्तों वाली धेरों लच्छों के साथ बिना मशीन से बनी घर की सोन पापड़ी जो मुँमें जाते ही घुल जाए तोहारों की शान और मिठाई के डिब्बे की जान सोन पापड़ी आज मैं घर में बनाने वाली हूँ फ्रेंड्स बहुत ही जबर्दस रेसिपी है वीडियो को बिलकुल इसकित्मत कीजेगा हजारों पर्तों के साथ सोन पापड़ी आप सिर्फ और सिर्फ तीन चीजों से घर तैयार कर सकते हैं ऐसी खास सीक्रेट टिप्स और ट्रिक्स आपको बताने वाली हूँ कि आप इजीली अकेले ही पूरी सोन पापड़ी तैयार कर लेंगे पर्फेक्ट माप सही रेशो और स्टेप बाई स्टेप रेसिपी बताने वाली हूँ 100% नो फिल रेसिपी इतनी मिठाई के डिब्बे जैसी धेरो पर्तों वाली सोन पापड़ी मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले आप केस पर चड़ाए एक कडाई या पैन यहां पर जो सबसे जरूरी चीज है वो है उसका मेजरमेंट यानि सही माप यहां पर मैं डाल रही हूँ दो चमच घी यह फे कूई भी कड़ोरी आप सेट लीजे तो आपको नाप लिने आसान पड़ेगा तो इस कड़ोई से एक कड़ोई लिने मैंध्ये हैं कोई ग्राम अगरा में मेजरमेंट करने की ज़रौती नहीं परेशानी ही नहीं होगी आप कड़ोरी से समझे और साथ ही यहां पर हम लेंग इसमें से सौंधी सौंधी बढ़िया सी खुश्भूना आने लगे अगर यहां आपको बहुती ज्यादा बेसन सूखा लगे तो थोड़ा सा घी आप और डाल सकते हैं लेकिन बिल्कुल भी हमें इस मिक्स को गीला नहीं करना है ज्यादा अब देखिए सोन पापड़ी कई तर मैंने बहुत मेहनत किये इस रेसिपी पे उसके बाद में आपके सामने यह लेकर आया है जिससे आप सभी की सोन पापड़ी एकी बार में परफेक्ट बन सके कोई आपसे गलती ना हो और यह देखिए लगाता चलाते हुए लगबग 10 मिन के करीम मैंने बेसन ओ मैदा के मिक् सब्सक्राइब करेंगे और चलनी पर सारा मिक डाल करके न इस तरह चाल लेगे इससे क्या होगा कि जो मैदा बेसन वाला यह मिक्स हलका हो जाएगा समान हो जाएगा इसमें बिल्कुल भी लंब्स नहीं रहेंगे सारे पॉइंट्स हर स्टेप पर आपको बताती जा रही जिससे कि आपको इस पार सोन पापडी बनाने में इतनी सी भी परिशानी ना हो और यह देखिए परफेक्ट तो इसको रद देते हैं अभी अलग अब देखते हैं वह इंपोर्टेंट पॉइंट जिसको आप बिल्कुल इसकिप मक तीजेगा सबसे इंपोर्टेंट सोन पा और आदा कटोरी चीनी और ले रही हो यहां पर हमें बिल्कुल वही माप रखना है जो हमने बेसन मैदा का लिया है हमने लिया था एक कटोरी मैदा और आदा कटोरी बेसन यानि टोटल डेल कटोरी तो डेल कटोरी ही हम चीनी लेंगे बिल्कुल इस माप को आप याद रखि वो है आधा चोटी चम्मच नीव का रस बस इतना सा ही डालना है जादा बिलकुल मद डालिएगा इसे जो चाशनी है वो किस्टलाइज नहीं होगी वाइट वाइट सी नहीं होगी अब next important point बिलकुल भी आपको यहां पर चम्मच नहीं लगानी है चम्मच से ना हिलाना है ना हलका सा हिला दीजे मैं आपको हर स्टेपर दिखाऊंगे कि चाशनी की कंसिस्टेंसी और कैसा होना चाहिए यही वो की पॉइंट है जो आपकी सोनपापडी को बनाएगी perfect अब यह देखिए चीनी पूरी मेल्ट हो गई है गाड़ा पनाना शुरू हो गया है अब इस स्टे देखिए यह देखिए अभी जो है चाशनी का चलर है वो सफेज सा ही है कर चेंज नहीं हुआ है और जो बॉल बन रही है यानि जो शेप ले रही है अभी उसमें मुलाइम है उतना कणक पर नहीं आया है तो अभी चाशनी को थोड़ा और पकाएंगे तो टोटल अगर आप मान कर चलें तो 20-22 मिनट धीमी आज पर चाशनी को पकाने में आपको लगेगा चाशनी के अंदर वो परफेक्ट कलर आना बहुत ज़रूरी है एकदम परफेक्ट लच्छेदार धेरो परतो वाली सोन पापड़ी बनने के लिए अब यह देखिए धीरे धीरे करके चाशनी के बॉल यह देखिए परफेक्ट और कलर भी प्रॉपर चेंज हो गया है गैस को बंद कर देंगे इसे स्टेश पर क्योंकि बहुत जादा गरमे चाशनी तो धीरे धीरे गैस बंद के बाद भी कलर पकड़ लेगी और अभी इसमें काफी आप जाग यानी बबल्स देख रह के तवा पैन रहते ही हैं बहुत ही तरीका है इससे आपको बिल्कुल परिशानी नहीं होगी चाशनी पर काम करने में आप चाहें तो इस्टील की थाली घी या तेल से ग्रीस कर लीजे वह भी ले सकते हैं या अगर आपके घर में सिलिकॉन बोल्ट की सुविदा हो तो ले सागे इसे आपके जाशनी या में एजी हो जाए गा पूरी in को इस पर देंगे देगी इस तरह अभी देते है इस तरह अभी ही ए डाली है इसमें आभ जांवेमेंट है हल्की हिल रही है थोड़ा थोसा को सैटलने देग इसी तरह दोसा थेँम मिन आप यह लिए ब देग सक इसमें एक फर्मनेस लाते जाएंगे जिससे कि हम इसे इजीली हाथ से पकड़ कर हैं इस्ट्रेच कर पाएं जो भी सोन पाप्री का जो तिनी भी महनत है इंपोर्टेंट काम है वो यहीं पर है बाकी तो आप देखी रहें कि इंग्रीडियेंट के लिए तो कुछ भी नहीं च देखिये अभी जो जाशनी है उसकी चुपन ह एक यह हमेदे यह चूपा रहे हैं इसको और यह भास अब पो अब भी उष इस टरह से हाथ से बापस फोड कीजेए इस्ट्रेच कीजे बापस फोल्ड कीजे यह काम आपको लगवा कैसे समझे लगवाए बास को कर ना है जब कीमत पर आपकी जो ये चाशनी की तार है वो तूटनी नहीं चाहिए ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है एकदम परफेक्ट आप देख सकते हैं परफेक्ट शाइनी लाइट गलर की हमारी चाशनी हो गई है और बस दोनों सिरो को जोड करके इसकी रिंग बना लेंगे बस इस तरह देखिए कितनी बढ़िया लग रही है अब हम लेंगे एक बड़ा बरतन ये इस तरह परात ले लीजे और इसमें रिंग को इस तरह गोल र देंगे ये देखिए ऐसे और बापिस से इसमें एक ट्विस्ट लगाते हुए ये वाला जो पोर्शने इसके उपर ले आएंगे बतलब ऐस समझे जैसे एट बनाते है बस बिलकुल उस शेप में लाकर के इसके उपर बापिस हम रिंग को रख देंगे तो देखिए बापि इसन और मैदा के मिक्स को डालते रहना है जब तक कि ये जो चाशनी का हमारा रोल है वो इसको अप्सॉप कर रहा है ये हमें पता चलेगा और अभी बिलकुल इसली हम इसको खीच पा रहे हैं या जितनी बार आप इस तरीके का जो ट्विस्ट मैं कर रही हूं कि हमने इसको बापिस हमने गोल आकार दिया देखिए इस तरह एट की तरह बना करके यह में करते रहना है लगबग 20-22 बार बस याद रखिए यह जो में स्ट्रेच करेंगे ना बिलकुल हलके हलके हाथ से एक दम से नहीं कीचेंगे वरना तूट जाएगा क्योंकि अभी गरम है चाशनी हलके हलके हाथ से आप स्ट्रेच करते जाएं जोर बिलकुल ना लगाएं यह देखिए इजी ली स्ट्रेच हो रहा है जोर लगाएंगी तो यह तुरन से तूट जाएगा फिर बहुत ही मुश्किल हो जाएगी हमें सोन पापडी बनाने में और फिर से स्ट्रेच करके फिर से इसको एट जैसा बनाएंगे देखे क्या है ना कि सोन पर आपड़ी बनाना उतना कठिन नहीं है लेकिन यह जो स्टेप है अगर यहां गलती कर देंगे ना तो पूरी मेहनत खराब हो जाएगी बस बिलकुल इस तरह देखे कोई टाइम लगाए जल्दी जल्दी सारा काम हो गया है बस यह चाशनी बनाना मेन है और इस तरीके से जो हम स्ट्रेच कर रहे हैं बापिस से इसमें टूज़े कर इसको गोला कार दे रहे हैं फिर इसको हम आटा लगा रहे हैं यही वो असली प् यानि पर्ते निकलेंगी तभी वो आपकी सोन पापड़ी एकदम लच्छे दाठ धेरो पर्तो वाली तैयार होगी यह देखे अब इसमें काफी सारे लच्छे बनने शुरू हो गये हैं और जो हमने बेसन और मैदा का मिक्स है ना जो आटा मिस पर छड़क रहे हैं उसने का पर्ते बहुत सारे लच्छे बन गए हैं कितना सुंदर दिख रहा है मैं आपको ज़ाड कर दिखाती हूं जो भी इसमें एक्स्ट्रा बेसन और मैदा का मिक्स है उसको ज़ाड देंगे इस तरह से यह देख रहे हैं आप इसमें लच्छे मुझे कुछ केहने की भी ज़रू कि उतना ही हलका और उतनी ही धेरो पड़तो वाली आपकी सोन पड़ी तयार होगी ऐसे बीच में छोड़ियेगा मत अब यहां क्या हुआ कि मैं जब इसको इसको इस तरह स्ट्रेच कर रही हूं तो अब बहुत जादा स्ट्रेच नहीं हो रहा क्यों जो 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 पुरी त मता हो यह जो मुमेंट है जब आपके इस तरह से तने सारे लच्छे बन जाएंगे तो आपको बार को बलीव नहीं होगा कि आपने खुद बना ली धर में और यह देखिए बिलकुल भी कहीं से हार्ट नहीं दिख रही है चुई नहीं दिख रही हमारी सोन पड़ी की यह देखिए तो बस जो भी एक्स्ट्रा बेसन मैदा वाला मिक्स था उसको हटा देंगे और इस तरह से धेरो लच्छे और परतों के साथ सोन पापड़ी है तयार अब इसको देते हैं शेप तो देखिए इस तरह की कोई भी गोल कटोरी ले ले लिजे थोड़े से बारी करके इसको उठा लेगे वाव यह देखिए कितनी सुंदर कितनी सारी परतों के साथ एकदम लच्छेदार हमारी सोन पापड़ी तयार हुई है यह देखिए आर यह वही डिब्बे वाली लोकिक यह से बजार से खरिद कर लाए हो बिलकुल जादा कठिन नहीं है पस इसको खijढ करना घर अचैन नहीं दीफिन मारीस फेल बॉल्पड़ी लह लिए तॱिलु पापड़ी इसको यह जाना जाता है यह दूसरी जरूरी बात बहुत जादा इसको थेर्द हवा में इमत रखिएगा वर्ना क्या होगा कि यह मौश्ड टलेगी और फिर यह टिउच प्लास्टिक पड़नी या कोई शीट ले लिजे जो पैकेट उतर लिजेगा और इस तरह से इसको पैक कर दीजेए ऐसी बिलती ना बजार में भी इस्ते की इसमें हवाना लगे तो सभी को इसी तरह तयार करेंगे और ये लिजे हमारी भैतरीन बिल्कुल बजार जैसी मिठाई के दिब्बे जैसी धेर सारी पड़तों वाली लच्छेदार सोन पापड़ी है बिल्कुल तयार आप देखके ही समझ सकते हैं कि कितनी बड़िया सोन पापड़ी बनी है बहुत सारी रिक्वेस्टी इस रेसिपी के लिए जब मैंने इसको बनाया मुझे अच्छा रिजर्ट मिला तब मैंने आपके साथ ये रेसिपी शेयर की है बस सारी बातों का ध्यान लगते हुए फिर ना तो आपको और ना आपके महमानों को नहीं घर वालों को ये विश्वास होगा कि ये सोन पापड़ी आपने घर में बनाई है तो बस इस तरह बनाईए और मुझे फटा फट कमेंट करके जरूर बताएए कैसी लगी आपको आज की ये मार्केट जैसी सोन पापड़ जै हे जै भारत